पूरे देश ने छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया, लेकिन देश में जो छात्र हैं उनका भविष्य आज भी अंधेरे में है। और ये हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि जिस शिक्षक को तिरंगे का मान नहीं करना आता वो बच्चों को क्या ही अच्छी शिक्षा देगा। जिसको तिरंगे का ज्ञान नहीं वो बच्चों को कैसे ज्ञान देगा। और ये हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि मामला Siwan से सामने आया है जो बेहद ही शर्मनाक है। एक नहीं बल्कि तीन तीन शर्मनाक मामले Siwan से सामने आए हैं। कहीं तिरंगा अशोक चक्र के बिना फहराया गया है तो कहीं तिरंगे के रंग को पहचानने में भूल हुई है, उल्टा तिरंगा फहराकर मिठाई बांटी जा रही थी। तो एक मामला ऐसा है जहां स्वतंत्रता दिवस के जश्न में शिक्षक कुछ ऐसे मग्न हो गए थे कि तिरंगा जमीन पर गिरा रहा और उन्हें उसकी नहीं बल्कि अपनी पेट की परवाह थी। पेट पूजा किया जा रहा था और तिरंगा आसमान की जगह जमीन पर गिरा पड़ा था। सोचिए क्या होगा इस देश का जहां देश की शान का ही लोग अपमान कर रहे हैं, वो भी कहीं और नहीं बल्कि ऐसी जगह जहां शिक्षा का उसे मंदिर कहा जाता है। तो क्या है पूरा मामला, आपको विस्तार से आगे खबर में हम बताएंगे, मगर उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। पूरे देश में आजादी का अमृत महोत्सव मनाया गया है। सरकार के द्वारा शुरू किए गए अभियान हर घर तिरंगा में लोग शामिल होकर अपने अपने घर पर तिरंगा भी लगा रहे थे, अपने देश प्रेम को अलग-अलग तरीके से दिखा रहे थे। तो वहीं Siwan के कुछ शिक्षक ऐसे थे जिन्हें तिरंगा का मान करना ही नहीं आया, उन्हें शायद देश की शान के बारे में पता ही नहीं होगा। और अब बताइए कि ये शिक्षक कैसे बच्चों को अच्छी शिक्षा देंगे जिन शिक्षकों को तिरंगा का ना ही रंग पता है और ना ही उसे फहराने के नियम और कानून के बारे में वो कुछ जानते हैं। अब कैसे ये शिक्षक बच्चों के बीच देश प्रेम को बढ़ावा देंगे, कैसे वो बच्चों को तिरंगे के बारे में बताएंगे। पहली घटना Siwan के दरौली प्रखंड की है, जहां नया राजकीय प्राथमिक विद्यालय करमौल में बिना अशोक चक्र वाले तिरंगे को फहराया गया है। और ऐसा नहीं है कि स्कूल में शिक्षक नहीं है, आपको बता दें स्कूल में तीन शिक्षक हैं, इसके बावजूद भी स्वतंत्रता दिवस के दिन झंडोत्तोलन के दौरान शिक्षकों ने बिना अशोक चक्र वाले झंडे को ही फहरा दिया। तो वहीं गांव वालों ने जब शिक्षकों को इस बात की जानकारी दी, उन्हें बताया गया कि तिरंगे में अशोक चक्र नहीं है, इसके बावजूद भी शिक्षक अपनी मनमानी करते रहे और उन्होंने वैसे ही झंडे को रहने दिया, यानी कि उसे नहीं उतारा। आसमान में झंडा लहरा रहा था लेकिन उसमें अशोक चक्र था ही नहीं, जिसके बाद गांव वालों ने पूरे मामले का वीडियो बनाया और प्रशासन तक पहुंचा दिया और अब स्कूल के प्रिंसिपल से पूछताछ की जा रही है। तो वहीं दूसरा मामला भी Siwan की दरौंदा का है, जहां पंचायत भवन में झंडे को उल्टा फहराया गया है।
जिसके बाद अब राष्ट्रीय गौरव निवारण अधिनियम 1971 के तहत आरोपी पर कार्रवाई की जा रही है। तो वहीं तीसरा शर्मनाक मामला भी Siwan का ही है, जहां महाराजगंज के रामविलास गंगाराम कॉलेज से सामने आया है ये मामला, जहां झंडोत्तोलन के बाद काफी देर तक तिरंगा जमीन पर गिरा रहा, लेकिन किसी को उसकी परवाह नहीं थी। सब अमृत महोत्सव मना रहे थे, जश्न में व्यस्त थे, जिसके बाद थोड़ी देर बाद प्रिंसिपल और शिक्षक घर चले गए, लेकिन जमीन पर तिरंगा गिरा रहा, किसी ने उसे नहीं उठाया। बाकी अब तीनों मामलों की जांच चल रही है और जल्द से जल्द आरोपियों पर कार्रवाई की जाएगी। बाकी लोगों को अब तिरंगा की मान के बारे में भी लगता है कि सरकार को किसी अलग तरीके से उन्हें समझाना पड़ेगा, कोई और जागरूकता कार्यक्रम शुरू करना पड़ेगा, जिससे वो अब हर घर तिरंगा अभियान के साथ साथ जागरूकता अभियान भी चलाए और लोगों में तिरंगा को लेकर उनकी उसकी मान को, उसकी शान को लेकर जागरूकता फैलाई जाए, खासकर ऐसे शिक्षकों में जिन्होंने ऐसा शर्मनाक काम किया है। बाकी इस मामले में आगे जो भी अपडेट आती है हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। आप ऐसे मामले को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में बताएं, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे विशाल थे और मैं आपके साथ वंदना। धन्यवाद।